मुख्यमंत्रिय अशोग गहलोद का भी बयान सामने आया है यूपी पुलिस को लेकर उन्होंने बयान दिया है कि यूपी पुलिस का इकबाल खत्म हो गया है कानून के तहत कारवाई होनी चाहिए जो कुछ यूपी में हो रहा है यूपी पुलिस को लेकर उन्होंने काए कि पुलिस का इकबाल खत्म हो गया है कानून के तहत कारवाई होनी चाहिए मुख्यमंत्रिय अशोग कैलोद का बयान उन्होंने काए कि ये जो काम उत्तर प्रदेश में हो रहा है ये आसान काम है कानून के पट पर चलकर कानून के दाइरे में रहकर काम करना ये भले ही मुश्किल रास्ता हो लेकिन सही रास्ता यही है सीम ने यूपी पुलिस को लेकर सवाल खड़े किये है आईए आपको एक बार फिर से सुनवाते हैं कि राजस्तान की मुख्यमंत्रिय अशोग गैलोत ने अतीक मर्डर को लेकर क्या कुछ कहा है पुल्पी में जो है जो कुछ हो रहा देश देख रहा है कानून का राज नहीं रहेगा तो गटना किसी के साथ हो सकती है कानून के अंत्रक्रति सब कारवें होगी तब जाके देश में कानून रस्ता कायम रहेगी देश एक रहेगा अखन रहेगा सभी जाती धर्मों के बिच में कॉंफिलेंस रहेगा मेरा मानना है कि वो तरीका है यह तो बतासान काम है जो यूपी मोराव बहुत आसान काम है मुश्किल काम वो है कि आप कानून का पातनी करो कानून करार इस्ता भी रखो सब को न्याय सुनिशित करो यह मेरा मानना है